नमस्कार, मैं हूं आनंद कुमार। स्वागत है आप सभी लोगों का competition Community में। Competition Community का खास CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर आधारित मोबाइल कोर्स लॉन्च हो चुका है। इस मोबाइल कोर्स के माध्यम से आप देश के किसी भी कोने में बैठकर कहीं से भी CGPSC या फिर व्यापम की तैयारी बहुत आसानी से कर सकते हैं। इस मोबाइल कोर्स की खास बात यह है कि इस मोबाइल कोर्स में आपको मिलेंगे CGPSC और व्यापम के पैटर्न पर आधारित 200 से अधिक वीडियो लेक्चर्स। इसके साथ ही यहाँ आपको मिल रहा है ऑनलाइन स्टडी मटेरियल, वो भी 3000 से अधिक विशाल प्रश्नों के संग्रह के साथ। भारतीय अर्थव्यवस्था और भारत के भूगोल में क्या है कुछ खास, सुनिए आकाश सर से।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आकाश सिंह और मेरे साथ आप पढ़ेंगे भारत की अर्थव्यवस्था और भारत का भूगोल। मेरे वीडियो में मिलेंगे आपको बहुत ही आसान भाषा में उदाहरण सहित कंसेप्ट क्लेरिफिकेशन और साथ ही स्टैटिक और डायनामिक अप्रोच रखते हुए परीक्षा उपयोगी कंटेंट, जिसकी सहायता से आप परीक्षा में पूछे जाने वाले सारे प्रश्नों को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है और मैं हूं आकाश सिंह। इंडियन ज्योग्राफी का यह अगला वीडियो है। पिछले वीडियो में हमने क्या चीज़ें डिस्कस की हैं, जरा उस पर बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो हमने यह देखा कि पृथ्वी की उत्पत्ति के बाद विभिन्न समय अवधि पर ऐसे कौन-कौन से घटनाएं घटित हुए जिससे आज हम भारत की भू आकृति संरचना देखते हैं। इतना समझने के बाद हमने भारत को भौतिक आधार पर पांच वर्गों में डिवाइड किया, उसे बांटा। सबसे पहला जो भाग था वो था नॉर्दर्न माउंटेन, उत्तरी पर्वत। फिर था उसके बाद ग्रेटर प्लेन ऑफ इंडिया, उत्तरी भारत का विशाल मैदान। फिर था पेनिनसुलर प्लेट्यू, प्रायद्वीपीय पठार, और फिर था उसके बाद कोस्टल प्लेन्स, तटीय मैदान और आइलैंड्स अर्थात द्वीप। इन पांच वर्गों भागों में हमने भारत को डिवाइड किया और सबसे पहले हमने शुरुआत की नॉर्दर्न माउंटेन्स की, उत्तरी पर्वत की। अब नॉर्दर्न माउंटेन्स को जब हमने शुरुआत किया तो पिछला, पिछला जो वीडियो था वो इस पर था कि नॉर्दर्न माउंटेन्स जब हम कह रहे थे तो मुख्य रूप से हमने यहाँ पर हिमालय को पकड़ा, क्योंकि इसे भी हमने तीन भागों में बांटा था। पहला ट्रांस हिमालय, हिमालय और नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स या फिर उत्तर पूर्वी पहाड़ियाँ। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर हिमालय को इसलिए लिया क्योंकि जब हम हिमालय को अच्छे से समझ लेंगे, उसे परख लेंगे, तब हमें ट्रांस हिमालय और उत्तर पूर्वी पहाड़ियाँ पढ़ने में बहुत ही आसानी होगी। और हमने यहाँ पर हिमालय की शुरुआत की। सबसे पहले तो हमने यही देखा कि हिमालय की जो उत्पत्ति है और उसके जो विकास है उसके पीछे की क्या कहानी है। जब उसके ओरिजिन के बारे में हमने समझ लिया तब उसके डेवलपमेंट पर गए और डेवलपमेंट पर हमने ये देखा कि टर्शरी काल के विभिन्न युगों में कौन-कौन से चरण पर भारत के ऊपर जो ये हिमालय है उसका विकास हुआ। तो वह जब तीन चरण आपने देखे कि तीन चरणों पर तीन प्रकार की यहाँ पर हिमालय की सीरीज बनी, पैरेलल सीरीज बनी, तो उसके बारे में अब हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहला जो यहाँ पर भाग है वह है ग्रेटर हिमालय, बृहद हिमालय, जो हिमालय के सबसे उत्तर का भाग होता है। तो हम इसे कैसे पढ़ेंगे, तो ग्रेटर हिमालय है क्या, उसके जो विशेषताएं होती हैं विशेषताएं करके हम फिर उसके बाद ग्रेटर हिमालय को समाप्त करेंगे, बृहद हिमालय को। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले बृहद हिमालय की विशेषताओं से। तो सबसे पहली विशेषता ही हम यह देखते हैं कि यह भारतीय प्लेट का हिस्सा था। अर्थात जब हमने देखा कि यूरेशियन प्लेट से भारतीय प्लेट आकर टकराया तो वह वाला हिस्सा, वह उत्तरी भाग जो भारतीय प्लेट का हिस्सा था, वही जब उसका उत्थान हुआ, उसका अपलिफ्टमेंट हुआ, तो वह ग्रेटर हिमालय के रूप में तब्दील हुआ। और यूरेशियन प्लेट का जो भाग उठा जिसका अपलिफ्टमेंट हुआ, यह ट्रांस हिमालय का भाग बनता है, या फिर यही भाग ट्रांस हिमालय बनता है। तो सबसे पहला विशेषता ही आप क्या कहेंगे कि यह जो आपका ग्रेटर हिमालय है, यह कौन सा भाग है? तो यह इंडियन प्लेट का सबसे नॉर्दर्न वाला पार्ट है, जो नॉर्दर्न या फिर उत्तरी भाग है यह भारतीय प्लेट का, जिसने यूरेशियन के साथ टकरा के इस समांतर फैली हुई पर्वतों की निर्माण की। अब उसके बाद दूसरी बात करते हैं कि इसके विस्तार पर। तो विस्तार पर अगर आप बात करें तो सबसे पहले तो हम उत्तर से दक्षिण के विस्तार के बारे में समझते हैं। हमने यह देखा कि जब इस हिमालय का उत्थान हो रहा था अलग-अलग चरणों पर, तो I T S Z से लेकर एम सी टी तक ये दोनों डिप्रेशन थे। इन दोनों के बीच का जो भाग उठा उसे ही आपने क्या कह दिया था, ग्रेटर हिमालय। तो अर्थात I T S Z उत्तर से लेकर एम सी टी के दक्षिण तक, या फिर आप इसे और सरल भाषा में ऐसे कह सकते हैं कि ट्रांस हिमालय से लेकर टू लेसर हिमालय या लघु हिमालय का भाग अब वह हमारा ग्रेटर हिमालय है। अब हम बात करते हैं इसकी विस्तार के पश्चिम से पूर्व की ओर। तो पश्चिम से पूर्व की ओर की कहानी क्या है कि जम्मू एंड कश्मीर के नंगा पर्वत से लेकर, जम्मू एंड कश्मीर के नंगा पर्वत से लेकर इसका विस्तार जो होगा वह अरुणाचल और तिब्बत में फैला हुआ नामचा बारवा तक इसका विस्तार होगा। इसका विस्तार नंगा पर्वत से लेकर नामचा बारवा तक। तो जैसे ही आपने इस तीसरे विशेषताओं के बारे में बात की, तीसरे विशेषता की बात की कि नंगा पर्वत से लेकर नामचा बारवा तक, तब इसी के साथ में हम अब चौथी विशेषताओं पर बात करते हैं। चौथी विशेषता यह कहती है, नंगा पर्वत से लेकर नामचा बारवा तक जब आप इस पर्वतों का विस्तार देखेंगे तो आपको ऐसा नहीं है कि ये पर्वत ऐसे ही कुछ यहाँ कुछ यहाँ टुकड़ों में नहीं दिखेंगे। अगर यहाँ पर आपको नंगा पर्वत दिख रहा है तो उसका सीरीज ऐसे पर्वतों की सीरीज बनते जाएगी, मतलब कि आपको इसमें कंटिन्यूटी देखने को मिलेगी। उत्तराखंड का आप फिर देख लेंगे नंदा देवी, और फिर ठीक जब आप नेपाल में पहुंचेंगे तो नेपाल में इसी के सीरीज की आपकी कहानी दिखते जाएगी, जैसे कि धौलागिरी, धौलागिरी के बाद आपको दिखेगा अन्नपूर्णा, अन्नपूर्णा के बाद आपको दिखेगा मकालू, मकालू के बाद आप पहुंच जाएंगे माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट के बाद आपको दिखेगा मनसालू। सिक्किम में जब आप आएंगे तब आपको यहां पर मिलेगा कंचनजंगा, और उसके बाद आपको मिल जाएगा नामचा बारवा। तो आप इसे क्या कहेंगे, जब इस प्रकार से आप पर्वतों की बिना टूटे हुए जब सीरीज को देखेंगे तो आप क्या कह देंगे कि ये किस प्रकार की पर्वत श्रृंखला है, तो निरंतर या फिर कंटिन्यूअस एक्सटेंडेड माउंटेन सीरीज है, निरंतर फैली हुई पर्वत श्रृंखला है। अब मन में सवाल आता है कि इसके इस कंटिन्यूअस होने के पीछे का कारण क्या है, क्यों यह हमें कंटिन्यूअस होता हुआ दिखता है? तो जरा समझते हैं। जब आपने यह देखा कि भारतीय प्लेट और यूरेशियन प्लेट टकराया तो ये बॉर्डर वाला भाग है। तो जब ये बॉर्डर वाला भाग आपको दिखता जाएगा तो बॉर्डर वाला भाग तो पूरा यहाँ से लेकर नामचा बारवा तक है। तो जब ये प्लेट, जब ये टकराता है तो सबसे बॉर्डर में रहने के कारण, क्योंकि इनके कॉलिजन जो होंगे तो उस कॉलिजन का जो बॉर्डर होगा उस सारे बॉर्डर पर ये सारा उठा हुआ रहेगा। मतलब कि इसमें कोई अन्य प्रकार के, ना तो भारत के दक्षिण से इस पहाड़ों को तोड़ने के लिए कुछ शक्ति वहां तक पहुंचेगी, क्योंकि वह शक्ति लेसर हिमालय शिवालिक में आपको देखने को मिलेगी कि सिर्फ यहाँ पर टकराने के कारण नहीं, लेसर हिमालय और शिवालिक का जो उत्थान है, उसकी जो विकास है वो अन्य कारणों से भी हुआ है, लेकिन इसका जो विकास हुआ है वो मात्र मात्र कोलिजन के कारण हुआ है। कोलिजन के कारण हो जाने के कारण जो बॉर्डर वाला भाग था वो पूरा वहां पर आपको ये कंटिन्यूअस माउंटेन सीरीज दिखेगा, तो कोलिजन के कारण। फिर उसके बाद आप इसकी अगली विशेषता के बारे में बात करेंगे कि जब आप सभी चरणों पर बात करें, सभी यहाँ पर ग्रेटर हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक की बात करें, तो यह वाला भाग जो है वो सबसे हाईएस्ट है, हाईएस्ट है। कैसे आपने इसे हाईएस्ट कहा? तो आपने बताया कि इसी सीरीज में आपको माउंट एवरेस्ट मिल रहा है जो विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। आपने इसी, इसी पर बात किया आपने कंचनजंगा का, और कंचनजंगा भारत की सबसे ऊंची चोटी है। ध्यान रखिएगा, कई जगह पर आपको यहाँ पर केटू भी बताया जाएगा, बट केटू पूर्ण रूप से भारत के एडमिनिस्ट्रेटिव एरिया पर नहीं आता, कंचनजंगा आता है। केटू जो है वो पाकिस्तान और चाइना में फैला हुआ भाग है काराकोरम रेंज में, और काराकोरम रेंज ट्रांस हिमालय का भाग है। तो केटू पूर्ण रूप से आप नहीं कह सकते कि भारत की उच्चतम चोटी है, कंचनजंगा उच्चतम चोटी है। इसकी जो ऊंचाई है वो है आठ हज़ार पाँच सौ पंचानवे मीटर के आसपास। माउंट एवरेस्ट की हाइट आप बता दीजिए आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर के आसपास है। तो इस ऊंचाई के पर्वत श्रृंखला यहाँ पर मिलते हैं। क्यों मिलते हैं? क्योंकि जरा आप समझें कि जब बॉर्डर पर ये टकराया है, जब ये जो सीरीज है वो बॉर्डर पर आपको दिख रहा है, तो यही इसका मतलब है कि आज भी ये ऊपर उठ रहा है। मतलब सबसे पहले जिसने उठने का काम शुरू किया वो ग्रेटर हिमालय था, और अभी तक उठ ही रहा है तो ग्रेटर हिमालय। मतलब इसके बाद जितने भी यहाँ पर हिमालय के भाग बने, वो ये तो बात तय है कि ग्रेटर हिमालय के बाद उठना प्रारंभ किए होंगे। अब बाद में उठना अगर प्रारंभ किए हैं तो ग्रेटर हिमालय के तो नीचे ही होगी उसकी हाइट। तो यह भी इसका भाग, ये जो हाईएस्ट हुआ वो भी इसके पीछे का कारण क्या है, कोलिजन। अब यूरेशियन प्लेट और इंडियन प्लेट का मध्य का भाग हो जाने के कारण ही इसे कह दिया जाता है सेंट्रल एक्सियल रेंज, अर्थात वह केंद्रीय अक्षीय श्रेणी होगी, मतलब कि वह रेंज है, वो एक्सिस है, उस एक्सिस के ऊपर का भाग यूरेशियन पार्ट, उस एक्सिस के नीचे का भाग इंडियन प्लेट का भाग। तो इस आधार पर आपने इतनी सारी विशेषता यहाँ पर बता दी। तो आपने क्या क्या बताया? सबसे पहले आपने इसकी विशेषता बताई, फिर विस्तार बताया नॉर्थ टू साउथ, फिर वेस्ट टू ईस्ट, उसके बाद आपने ये पर्वतों श्रृंखला की बात की। तो जब भी आपसे प्रारंभिक परीक्षा में पूछा जाए कि सबसे हाईएस्ट वाला भाग हिमालय का कौन सा है, तो ग्रेटर हिमालय। हिमालय का सबसे उत्तर वाला भाग तो ग्रेटर हिमालय। फिर उसके बाद अगर बात की तो कंटिन्यूअस अगर कौन सा भाग है हिमालय का, तो ग्रेटर हिमालय। फिर अगर आपसे पूछा जाए कि ये नंगा पर्वत, नंदा देवी, धौलागिरी, मतलब west to east mountain series को आप अरेंज कीजिए तो भी आप बता लेंगे। ईस्ट टू वेस्ट कर जाए तो भी बता लिया जाएगा। भारत की सबसे उच्चतम चोटी तो वह भी आप बता लेंगे। तो इस प्रकार से हम ग्रेटर हिमालय को समाप्त करते हैं। ग्रेटर हिमालय को समाप्त करने के बाद हम पहुंचते हैं लेसर हिमालय की ओर। अब हम बात करते हैं लेसर हिमालय के या लघु हिमालय की। तो लेसर हिमालय क्या हुआ? ग्रेटर हिमालय के निर्माण के बाद अगला जो यहाँ पर भाग, जो दूसरे चरण पर यहाँ पर हिमालय का उत्थान दिखा हुआ भाग लेसर हिमालय कहा गया। लेसर नाम से ही दिख रहा है आपको कि ग्रेटर से ये छोटा होगा। तो ग्रेटर हिमालय के दक्षिण में यह भाग है। तो चलिए इसकी कुछ विशेषताओं पर बात करते हैं। तो सबसे पहला तो वही जो मैंने आपको कहा कि इसका विस्तार, तो नॉर्थ टू साउथ अगर आप देखें, उत्तर से दक्षिण के आधार पर देखें, तो यह एमसीटी से लेकर जो भाग यहाँ पर उठा और उसके बाद एमबीएफ तक। एमबीएफ क्या है? तो मैंने आपको बताया था मेन बाउंड्री फॉल्ट, ठीक। तो एमसीटी से लेकर एमबीएफ तक का जो उठा हुआ भाग है उसे आप लेसर हिमालय कह रहे हैं। लेकिन अगर आप इसका अगली जो विशेषता देखें तो यह थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ट्रिकी है, इसे समझेंगे। जिस प्रकार से ग्रेटर हिमालय कंटिन्यूअस दिखा था, इसकी विशेषता हमें डिसकंटिन्यूटी वाले देखने को मिलेगी। डिसकंटिन्यूटी मतलब कि ना तो ये निरंतरित होने वाली है और ना तो निरंतर नहीं होने का मतलब कि बीच-बीच में इसमें ब्रेक्स दिखेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप इस वाले भाग में देखें तो पीर पंजल, पीर पंजल के बाद अगर आप देखें तो धौलाधार, इन दोनों के बीच में आपने देखा कि पीर पंजल जो है वह पहले एक भाग बनता है और उसके बाद इनकी जो चेन है वो ब्रेक हो जाती है और उसके बाद आपने देखा धौलाधार। तो ये जो डिसकंटिन्यूटी है, यह जो इसमें निरंतरता नहीं है, उसके पीछे का कारण क्या, तो जरा समझते हैं। जब यूरेशियन प्लेट इंडियन प्लेट टकरा गया, ग्रेटर हिमालय बन चुका, तब हम क्या देखते हैं कि जब इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट पर टकराया तो नॉर्दर्न साइड से भी कुछ फोर्स लगेगा, क्योंकि यूरेशियन प्लेट सक्रिय नहीं था, सक्रिय था इंडियन प्लेट। इंडियन प्लेट जाकर यूरेशियन प्लेट से धंस जाता है। धंस जाने के कारण एक रिएक्शन फोर्स पड़ेगा इंडिया के साइड में। इस रिएक्शन फोर्स के कारण हमारा जो लेसर हिमालय वाला पार्ट है उसमें इंपैक्ट पड़ेगा। बट ध्यान रखिएगा सिर्फ नॉर्दर्न साइड से फोर्स नहीं पड़ने वाला, अब इस लेसर हिमालय भाग को सदर्न वाले साइड से भी फोर्स पड़ेगा। वो कैसे? आपने यह देखा कि जब हमारा इंडियन प्लेट यहां पर बन चुका था बन जाने के कारण इस वाले भाग में, मतलब कि जो प्रायद्वीपीय पठार वाला भाग है, वहां पर आपको बड़े-बड़े पर्वत खंड दिख रहे हैं, अरावली, सतपुड़ा, विंध्यन। क्लियर है? तो ये वाला भाग आपको यहां पर दिख रहा है। और साथ ही जब यूरेशियन प्लेट से टकराव होता है तो ये पश्चिम वाला भाग पहले टकराता है। तो अब एक बात समझिए कि जब ग्रेटर हिमालय जो है वह खड़ा हो चुका है, उसको ग्रेटर हिमालय और यूरेशियन प्लेट का रिएक्शन फोर्स इंडिया साइड में लग रहा है, बट इंडियन साइड से भी फोर्स लग रहा है। तो जब दोनों ही साइड से फोर्स लगेगा, जब हम देखें कि यह जो भाग है इसमें यूरेशियन प्लेट और ग्रेटर हिमालय साइड से फोर्स लगे, प्रायद्वीपीय पठार साइड से फोर्स लगे, जब ये अलग-अलग डायरेक्शन से फोर्स लगेगा तब आप क्या देखेंगे कि बीच-बीच के जो भाग होंगे वो टूटने लगेंगे। और इसे आप कह सकते हैं आसान शब्दों में, कारण में अगर आप कहें तो due to irregular endogenic forces, due to irregular endogenic forces. Hindi में क्या हो जाएगा? अनियमित अंतर्जात बलों के कारण। अंतर्जात मतलब जो अंदर से लगे, एंडोजेनिक जब आप कह रहे हैं तो जो धरती के अंदर से कोई अगर ऐसी प्रक्रिया हो रही है जिसके कारण यहाँ पर फोर्स लगे तो वह एंडोजेनिक हो जाएगा। बट वो रेगुलर नहीं है, इर्रेगुलर है, मतलब कि जिगजैग मोशन पर लग रहा है, सदर्न साइड से लग रहा है, नॉर्दर्न साइड से लग रहा है। तो जब ये एंडोजेनिक फोर्सेस इर्रेगुलर डायरेक्शन से इस भाग पर लगेंगे तो इनकी कंटिन्यूटी ब्रेक हो जाएगी और ये डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। तो चलिए अब आप समझ गए होंगे कि डिसकंटिन्यूटी बनने के पीछे का कारण क्या है। तो आप समझ गए होंगे कि आपको यहाँ पर क्या बताना है कि ये अनियमित अंतर्जात बलों के कारण। अब क्योंकि यहाँ पर यह फोर्स लग रहा है दोनों डायरेक्शन से काफी, तो आप इसे यह कह सकते हैं कि यहाँ पर कायांतरित पत्थर यहाँ पर मिलेंगे या फिर यहाँ पर मेटामॉर्फिज्म हो चुका होगा। मेटामॉर्फिज्म क्या होता है? तो जब जो संरचना होती है, भूगर्भिक संरचना होती है, ये काफ़ी लंबे समय तक इसमें टेम्परेचर और प्रेशर इसे दबाते रहें दबाते रहें तो उसका जो स्ट्रक्चर होता है वो स्ट्रक्चर चेंज हो जाता है, उसे आप मेटामॉर्फिज्म कहते हैं। इसके बारे में डिटेल में हम रॉक स्ट्रक्चर में पढ़ेंगे जब चट्टानों के बारे में हम अपनी क्लास लेकर आएंगे तब। तो डिसकंटिन्यूटी के पीछे आपने कारण बता दिया। उदाहरण के लिए आपने पीर पंजल, धौलाधार बता दिया। अन्य कौन से यहाँ पर महत्वपूर्ण भाग होंगे? तो आप उत्तराखंड वाले क्षेत्र पर अगर आप देखें तो इसी क्षेत्र में या फिर इसी लेसर हिमालय का जो भाग बनने वाला है तो यहीं पर आपको इसी लेसर हिमालय का भाग बनेगा मसूरी। मसूरी आप जानते हैं हर सिविल सर्विस की तैयारी करने वाले व्यक्तियों का ख्वाब होता है वहाँ जाना। अगर आप इसी लेसर हिमालय की बात करें तो नागटिब्बा हिल्स, इसी लेसर हिमालय की अगर आप बात करें तो नागटिब्बा, मसूरी, मसूरी के बाद आप मैक्लोडगंज की भी बात कर सकते हैं।
ठीक है, हालांकि मैक्लोडगंज आपको हिमाचल प्रदेश पर मिलेगा, तो इसे आप राज्य के आधार पर अरेंज कर सकते हैं, बट यहाँ पर मैंने सिर्फ एग्जाम्पल बताया है कि कौन-कौन से भाग यहाँ पर मिलते हैं। अब हम समझते हैं अगली विशेषता के बारे में। अगली विशेषता क्या कहती है कि जब आपने यहाँ पर देखा कि आपको ये विच्छेदित, अ, यहाँ पर्वत श्रृंखला दिख रही है, डिसकंटिन्यूअस माउंटेन रेंज दिख रहे हैं, तो तीसरी इसकी जो विशेषता होती है वो ये है, इन पर्वतों के मध्य आपको घाटियां मिलेंगी। कहाँ कहाँ पर? तो पीर पंजल और ग्रेटर हिमालय के बीच का जो भाग है, यह जो दबा हुआ भाग है, घाटी क्या होती है? दो पर्वतों के बीच दबा हुआ भाग। तो जब ग्रेटर हिमालय और पीर पंजल के बीच का जो जम, जो डिप्रेशन है, जो घाटी है, उसे ही आप कह देते हैं कश्मीर घाटी या फिर कश्मीर वैली। जब धौलाधार और ग्रेटर हिमालय का जो भाग होगा, इस वैली को आप नाम दे देते हैं कांगड़ा वैली। तो आप यह बताएं कि घाटियां कहाँ मिलेगी, तो घाटियां आपको लेसर हिमालय और ग्रेटर हिमालय के मध्य मिलने वाली है। जैसे प्रमुख तौर पर हमने कश्मीर हिम-, कश्मीर घाटी और कांगड़ा वैली के बारे में हमने यहाँ पर बात कर लिया। साथ ही साथ आपको इस लेसर हिमालय वाले भाग में, हिमाचल उत्तराखंड वाले भाग में, इन घाटियों पर जहाँ पर ये डिप्रेशन वाला भाग था, वहाँ पर पानी जमा हो जाने के कारण बड़े-बड़े लेक्स मिलेंगे, झीलें मिलेंगी, और इन झीलों को उन वहाँ की स्थानीय भाषा में ताल कहा जाता है। जैसे आप अगली विशेषता कह दें लेक्स, तो ताल तो क्या क्या, तो आपने फेमस सुना होगा नैनीताल, भीमताल, ये सारे वो झीलें हैं जो लेसर हिमालय में आपको मिलने वाले हैं। क्यों मिलने वाले हैं? क्योंकि डिसकंटिन्यूअस है ना, डिसकंटिन्यूअस होने के कारण बीच का डिप्रेशन है, उस डिप्रेशन में जब आकर पानी भर जाएगा तो प्राकृतिक रूप से कहीं पर अगर पानी भरा हुआ है उसे आप झील कहते हैं। तो इसलिए आपको ग्रेटर हिमालय में वो सारी चीज़ें नहीं दिखेंगी, आपको लेसर हिमालय में दिखेगा, क्योंकि डिसकंटिन्यूअस है, दोनों पर्वत या फिर दो से ज़्यादा पर्वतों के बीच का जो दबा हुआ भाग है वो घाटी है, और उन दबे हुए भाग में, उन घाटियों में जब पानी आकर भर जाएगा तो उसे आप ताल कह रहे हैं। ताल मतलब लेक्स या झील वहाँ की स्थानीय भाषा में। अगला अब यहाँ पर हम समझते हैं कुछ और विशेषता। जब आप इस कश्मीर घाटी की बात करें, कश्मीर घाटी वाले भाग में इस क्षेत्र पर आपको क्या दिखेगा कि हिमोढ़ निक्षेप के द्वारा, निक्षेपण मतलब डिपोजिशन, तो जब हिमोढ़, जलोढ़ मतलब जब जल के द्वारा निक्षेपण किया जाए, जल के द्वारा डिपोजिशन लिया जाए, लेकिन यहां पर ये किसके द्वारा निक्षेपण डिपोजिशन हो रहा है? हिमोढ़ के कारण, बर्फ के कारण। इस निक्षेपण के कारण आपको एक भूभाग मिलेगा, एक ऐसे वहां पर जहां डिपोजिशन होंगे ऐसा भाग मिलेगा। वह क्यों इंपॉर्टेंट है? तो वह इंपॉर्टेंट है केसर के उत्पादन के लिए, और इस भाग को ही आप क्या कह देते हैं? करेवा। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया कि करेवा क्या है, तो करेवा आप क्या बताएंगे? करेवा है कश्मीर वाले क्षेत्र पर हिमोढ़ निक्षेपण के कारण एक भू संरचना बनती है जो केसर की खेती के लिए बहुत ही अनुकूल है, और इसे ही हम करेवा कहते हैं। साथ ही जब आप कश्मीर वाले क्षेत्र पर देखें तो जो ये पर्वत हैं उनके ढलान पर, उनके स्लोप्स पर आपको छोटे छोटे घास के मैदान दिखेंगे। अब हम देखें इस करेवा को, तो करेवा हो गया हमारा पांचवा पॉइंट। अब छठवें पॉइंट पर आते हैं कि छठवां पॉइंट क्या, तो छठवें पॉइंट में आपको ये बताना है कि इसी कश्मीर वाले भाग में, इन पीर पंजल, धौलाधार, इन भाग में जो ढलान होते हैं, जो ये ऊंचे ऊंचे पर्वत होते हैं, उनके ढलानों पर घास के मैदान मिलते हैं और इन्हीं घास के मैदानों को वहाँ की स्थानीय भाषा में मर्ग कहते हैं, मर्ग कहते हैं। और आपने बड़े-बड़े यहाँ पर मर्ग के नाम भी सुने होंगे, जैसे गुलमर्ग, सोनमर्ग। इन क्षेत्रों, ये गुलमर्ग और सोनमर्ग क्या है, वह घास के मैदान है जो कश्मीर के या लेसर हिमालय के ढलानों पर आपको पाए जाते हैं। और इसे ही, इसी मर्ग को जब आप उत्तराखंड में चले जाएंगे तो वहाँ की स्थानीय भाषा में इसे बुग्याल्स कहेंगे। तो इतनी सारी विशेषता आपकी लेसर हिमालय की हो गई। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछे तो घाटी, कश्मीर घाटी कहाँ मिलती है, तो पीर पंजल और ग्रेटर हिमालय के मध्य। आपसे पूछे कांगड़ा कहाँ, तो ग्रेटर हिमालय और धौलाधार के मध्य। आपसे पूछे कि विच्छेदित या डिसकंटिन्यूअस पार्ट कौन सा है हिमालय का, तो आप बताएंगे लेसर हिमालय। कारण पूछे तो इरेगुलर एंडोजेनिक फोर्सेस के कारण इस लेसर हिमालय का निर्माण हुआ। फिर अगर आपसे यह पूछे कि मेटामॉर्फिज्म आपको कहाँ देखने को मिलता है, तो मेटामॉर्फिज्म लेसर हिमालय की बात है, क्योंकि इसे हर तरफ से क्या है, अनियमित तौर पर बल यहाँ पर मिल रहे हैं। फिर अगर आपसे पूछे कि करेवा कहाँ पाया जाता है, तो करेवा पाया जाता है कश्मीर में। और इसका ये करेवा की विशेषता अगर पूछे तो करेवा क्या है, एक ऐसी संरचना है जो हिमोढ़ निक्षेपण के कारण यहाँ पर बनती है। और उस हिमोढ़ निक्षेपण के कारण जो संरचना बनी है, जो करेवा बनी है, वही केसर के खेती के लिए बहुत ही उपयुक्त है। और यह आपको लेसर हिमालय में देखने को मिलेगा। साथ ही, साथ ही अगर बुग्याल्स क्या है, तो बुग्याल क्या है, तो लेसर हिमालय के ढलानों पर पाया गया घास का मैदान, जिसे आप कश्मीर में मर्ग कहते हैं। तो ये हो गया लेसर हिमालय का। चलिए अब हम देखते हैं शिवालिक या आउटर हिमालय या बाह्य हिमालय की विशेषताओं पर। चलिए अब हम, अ, शिवालिक पर जाते हैं। शिवालिक के लिए अलग से मैप नहीं बनाते, बहुत ही कम यहाँ पर कंटेंट है शिवालिक के लिए, तो हम इसी मैप में इसे ख़त्म कर देते हैं। तो सबसे पहले तो शिवालिक की जब आप बात करें तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण भूमिका या जो सबसे महत्वपूर्ण जो इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है, तो यह है कि शिवालिक हिमालय का भाग बना कैसे या इसका निर्माण कैसे हुआ। तो मतलब कि यह है कि ये इंडियन प्लेट का क्या उत्थित भूखंड है, क्या अपलिफ्टेड भाग है, तो नहीं। शिवालिक का ऐसे निर्माण हुआ कि जब ग्रेटर हिमालय और लेसर हिमालय बन गए और हिमालय की जो नदियां थी उन हिमालय की नदियों ने बहना शुरू कर दिया। तो जब ये बह रहे थे तो हमने ये देखा कि हिमालय का उत्थान जो हुआ टर्शरी काल में हुआ है, मतलब कि यंग है। यंग हो जाने के साथ साथ में क्योंकि पर्वत है तो पर्वत है तो मतलब इसकी स्लोप भी होगी। मतलब दो कारण, पहला कारण तो ये कि अब हिमालय बन चुका है, कौन कौन सा, ग्रेटर हिमालय और लेसर हिमालय बन चुका है। अब इस ग्रेटर हिमालय लेसर हिमालय के बाद बात ये कि जो नदियाँ थी, जो नदियाँ थी वो नदियाँ फ्लो करना शुरू कर दी और ये नदियां जब फ्लो कर रही हैं तो इनके पास में क्या क्वांटिटी कम है क्या, या मात्रा इनके पानी नहीं, तो क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि आगे आप जब नदियां देखेंगे तो आप यह समझेंगे कि जो हिमालय की नदियां हैं वह सदा नीरा होती हैं। सदा नीरा होती हैं अर्थात कि जब वर्षा का पानी मिलता है तब तो बहती हैं, उनमें पानी मिलता ही है, और जब वर्षा का पानी नहीं मिलता तो हिम के पिघलने से due to melting of ice इसमें पानी आ जाता है। तो इन नदियों के पास में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी है और क्वांटिटी इनकी होने के साथ साथ में इनका जो फ्लो है वो भी काफ़ी फास्ट होता है, काफ़ी काफ़ी तीव्र गति से ही आगे बढ़ेंगे। और तीव्र गति से क्यों बढ़ेंगे? क्योंकि हिमालय पर ये फ्लो कर रहे हैं, और हिमालय पर फ्लो कर रहे हैं मतलब कि जो ढाल है वह ढाल कैसा है, तीव्र है कि मंद है, तो बहुत ही तीव्र ढाल है। तो अब आप जरा देखिए इन दोनों चीज़ों को, आप कंसेप्ट को जोड़िए कि जब ढाल बहुत ज़्यादा होगा और उसमें बहने वाली नदी की क्वांटिटी भी बहुत ज़्यादा होगी तो क्या वो इरोजन नहीं होगा? वो भाग बिल्कुल होगा, और इरोजन और तीव्र हो जाएगा। तीसरा कारण भी ले लेते हैं, अगर एक कारण ये है, दूसरा कारण ये है, तीसरा कारण ये ले लेते हैं, क्योंकि हिमालय का जो उत्थान हुआ है वो टर्शरी काल में हुआ है। टर्शरी मतलब यंग है वो, यंग मतलब कि अभी उसमें जितना उसकी संरचना में कठोरता आनी चाहिए एक समय के साथ वो कठोरता नहीं आई है, मतलब कि हवाओं के साथ पानी के साथ उसका जो भाग है वो इजीली इरोड हो सकता है। तो क्या हो गया, तो टर्शरी काल में बना तो यंग है, माउंटेन है तो स्लोप तीव्र है, और क्वांटिटी पानी नदियों की बहुत ज़्यादा है, तो अपने साथ में काफ़ी इरोडेड मटेरियल्स लेकर आएंगे, सेडिमेंट्स लाएंगे, और लाकर वो क्या करेंगे, निक्षेपण कर देंगे दक्षिण की ओर, क्योंकि हिमालय की नदी हम साउथ की बात कर रहे हैं, इनका निक्षेपण हो गया। अब यह जो निक्षेपण वाला भाग है, जो डिपोजिशन वाला भाग है, जब यह डिपोजिशन वाला भाग उठा तो उसे ही आप कह रहे हैं शिवालिक, उसे ही आप कह रहे हैं बाह्य हिमालय। क्यों? क्योंकि हिमालय का सबसे बाहरी भाग है। इसे ही आप कह रहे हैं आउटर हिमालय, क्योंकि सबसे, जैसा मैंने बताया कि सबसे बाहरी भाग है। अब आप इन सारे कारणों के आधार पर या सारे जो आपने कंसेप्ट समझे उस कंसेप्ट के आधार पर आप यह बता सकते हैं, वो लेसर हिमालय का पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है। यहाँ पर आप आउटर हिमालय या शिवालिक के बाद कि सबसे पहले तो आप यह बताइए कि इसका उत्थान हुआ है, निक्षेपण, इनका निर्माण हुआ है निक्षेपण के अपलिफ्टमेंट में, ठीक है। अपलिफ्ट किसका निक्षेपण, तो हिमालय की नदियों के द्वारा जो निक्षेपण किया गया उसके उत्थान से शिवालिक का निर्माण हुआ। और यहाँ पर वो क्यों ऐसा इरोजन हुआ और इरोजन होकर आगे चलकर ये डिपोजिशन में तब्दील हो जाएगा, तो उसके पीछे का कारण आपने यहाँ पर बता दिया। तीन कारण जिसके कारण से काफ़ी अच्छी मात्रा में इरोजन होगा और काफ़ी अच्छी मात्रा में निक्षेपण होगा। तो ये हो गया उसके शिवालिक के बनने के पीछे का कारण। यहाँ पर हेडिंग भी डाल लेते हैं हम लोग, आउटर हिमालय, तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आप भारतीय प्लेट का टकराने के बाद में उत्थान हुआ तो नहीं, ये निक्षेपण के कारण, डिपोजिशनल अपलिफ्टमेंट के कारण शिवालिक का निर्माण होगा। अब जरा हम समझते हैं कि जब आपने ये बता दिया कि डिपोजिशनल अपलिफ्टमेंट, तो डिपोजिशन ज़्यादा कहाँ देखने को मिलेगा? तो जहाँ पर ज़्यादा नदियाँ बह रही हैं। तो पश्चिमी साइड में आप देख रहे हैं कि विशाल विशाल नदियाँ बह रही हैं, लेकिन पूर्वी साइड में इन नदियों की मात्रा जो हो जाती है कम, क्योंकि ये वाला भाग क्या दिखेगा आपको कम, सीधा फिर यहाँ पर ब्रह्मपुत्र आपको दिखेगी। तो अगला जो यहाँ पर विशेषता है वह यह है कि शिवालिक जो होगा वो पश्चिमी साइड में तो दिखेगा, काफ़ी चौड़ा दिखेगा, लेकिन जैसे ही आप पूर्व के भाग में जाएंगे तो पूर्व के भाग में शिवालिक विलुप्त होता हुआ दिखेगा, डिसअपियर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां तक वो उस वाले भाग में इतना निक्षेपण ही नहीं हुआ था कि जिसके अपलिफ्टमेंट से आपको एक माउंटेन वाला भाग दिखे। तो ये हो गया उसकी दो विशेषता। अब इन दो महत्वपूर्ण विशेषताओं के बाद तीसरे विशेषता पर बात करते हैं कि तीसरी विशेषता क्या है। लॉन्गिट्यूडनल वैली आपको इसी भाग में देखने को मिलेगी, अर्थात ज इसी इन्हीं घाटियों को उस क्षेत्र में द्वार कह दिया जाता है। किस क्षेत्र में? तो हिमाचल उत्तराखंड वाले क्षेत्र में। जैसे कि अगर आप बात करें तो हरिद्वार, हरि तक पहुंचने का द्वार, तो ये जो घाटियां मिलेंगी, जो आपको माउंटेन्स दिखे, उनके बीच का जो भाग होगा, उन घाटियों को ही आप द्वार कह रहे हैं। साथ ही आप यह देखेंगे कि लेसर हिमालय और शिवालिक के बीच का जो भाग होगा, जो घाटियां होंगी, उसे वहाँ की स्थानीय भाषा में दून कहा जाता है। किसके किसके का भाग? तो लेसर हिमालय, लेसर हिमालय और शिवालिक के बीच का जो समतल भूमि दिखेगा उसे दून कहा जाता है। तो ये चौथा पॉइंट भी हम यहाँ पर डाल देते हैं। क्या? समतल भूमि किसके किसके बीच? तो लेसर हिमालय और आउटर हिमालय के बीच। इस समतल भूमि को कह दिया जाता है वहाँ की स्थानीय भाषा में दून। इसी समतल भूमि में आप लोगों ने सुना होगा कि पाटली दून और देहरादून यहीं स्थित है। ठीक है, तो इसी वाले भाग में ये आएगा। तो आप अपने तरफ से होमवर्क क्या करेंगे? आप होमवर्क करेंगे कि देहरादून कौन से राज्य में पड़ता है। आप होमवर्क करेंगे कि इस लॉन्गिट्यूडनल वैली का हरिद्वार ये कौन से राज्य में मिलता है। फिर आप देखेंगे क्या इस भाग में कोई घाटियां और प्रमुख मिलती हैं क्या। तो ये आपका सेल्फ होमवर्क है, आप इसे तैयार कर लें। तो विशेष रूप से ऐसे राज्य के आधार पर तो नहीं आता, but for your common sense आपको ये सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। तो इन सारे आधार पर आपने आउटर हिमालय को भी ख़त्म कर दिया। तो अब अगर हम देखें, थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाएं, तो हमने हिमालय को कैसे ख़त्म किया? तो हमने हिमालय को तीन चरणों में देखा, सबसे उत्तर ग्रेटर, फिर लेसर और फिर उसके बाद शिवालिक। सबकी विशेषता भी हमने देख ली। विशेषता देखने के बाद हिमालय वाला भाग हमारा खत्म। अब अगले वीडियो में हम ट्रांस हिमालय और उत्तर पूर्वी पहाड़ियाँ मतलब नॉर्थ ईस्टर्न हिल्स को ख़त्म करेंगे, और जब वह ख़त्म हो जाएगा तो समुचित यहाँ पर उत्तर पहाड़ियों की विशेषता, संरचना या फिर उसका भारत में क्या महत्व है, क्योंकि एक स्टेटमेंट ये आता है कि अगर उत्तर की पहाड़ियाँ नहीं होती, अगर ये हिमालय नहीं होता तो भारत का उत्तर भारत मरुस्थल जलवायु का अनुभव कर रहा होता, क्या एक्सपीरियंस कर रहा होता, डेजर्ट टाइप क्लाइमेट। तो भाई ऐसा क्या हो गया कि उत्तर का ये जो हमारा उत्तर पूर्वी पहाड़ है, नॉर्दर्न जो माउंटेन्स है, उसके कारण क्लाइमेट में ऐसा असर आया। तो ऐसे और भी कई सारी विशेषता हैं, हिमालय नहीं होता तो आज जैसा हम भारत देख रहे हैं वैसा भारत नहीं होता। तो वो सारी चीज़ों को हम नेक्स्ट वीडियो में ख़त्म करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
तो फिर देर किस बात की, अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट करें www.competitioncommunity.com। इसके अलावा इस मोबाइल कोर्स से जुड़ी और अधिक जानकारी के लिए आप हमें इन दिए गए नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। और हाँ, इसके अलावा आप एक डेट और सेव कीजिए, 22 दिसंबर 2019, इस दिन से लॉन्च होने वाला है एफटीआर यानी कि फास्ट ट्रैक रिवीजन कोर्स हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों तक शेयर करें और हमारे वीडियोस को लाइक करें।